हेलो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। गाइस, इस वीडियो में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं जो कि जनरल नॉलेज से रिलेटेड है, आपके एग्जाम के लिए, कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और कॉमन नॉलेज के लिए भी। चलिए, पहला क्वेश्चन हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। मुझे ये बताइए कि कौन से ऐसे नाम से जो है ब्रह्मपुत्र रिवर हमारे इंडिया में एंटर करती है? जब वो एंटर करती है हमारे इंडिया में तो उसका क्या नाम होता है? ये है आपका क्वेश्चन। इसका जल्दी से जवाब दीजिए मुझे कमेंट सेक्शन में, मैं आपको जल्दी से जवाब दे रही हूँ। तो इसका नाम होता है डिहोंग रिवर। डिहोंग रिवर ही ब्रह्मपुत्र रिवर है जब ये हमारे इंडिया में एंटर करती है, एंटर के समय में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ब्रह्मपुत्र से रिलेटेड है। अब बताइए कि इसी रिवर को जो है हम नेपाल में ब्रह्मपुत्र रिवर को कौन से नाम से जाना जाता है? ये भी इम्पोर्टेंट है, ये भी, ये नाम भी ध्यान रखिएगा। दो तीन आप नाम ध्यान रखेंगे तो आपके लिए आपका रिवर के ऊपर अच्छे खासे वो होगा, बेस होगा। तो इसका आंसर आपका टीसोंग पो, टीसोंग पो नाम से नेपाल में जाना जाता है हमारी ब्रह्मपुत्र रिवर को। अगला क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है, इसका आंसर आपको एकदम पता होगा। अब बताइए इसी रिवर को हम असम में किस नाम से जानते हैं? ये आपको तो पक्का ही पता होगा, नहीं पता होगा तो भी कोई बात नहीं, मैं आपको बता देती हूँ। तो इस रिवर को जो है हम ब्रह्मपुत्र नेम से जानते हैं असम में। ओके, तीन क्वेश्चन आपको यहाँ से प्रिपेयर हो रहा है ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है और अच्छा क्वेश्चन है। ऐसा मुझे बताइए, क्वेश्चन ये कह रहा है कि ऐसा कौन सा विटामिन है जो कि हमारे यूरिन के थ्रू जो है बाहर आ जाता है? तो इसका सिंपल सा आंसर है विटामिन सी जो होता है वो हमारे यूरिन के थ्रू बाहर आ जाता है। इस पे इससे रिलेटेड मैं आपको एक और क्वेश्चन बताती हूँ। अगर कहीं आपसे ये क्वेश्चन पूछते हैं कि ऐसा कौन सा विटामिन है जो कि सॉल्यूबल होता है वाटर में, तो वो भी विटामिन सी होता है, तभी तो वो यूरिन के थ्रू जो है बाहर आ जाता है, पानी में मिक्स हो जाता है और यूरिन के थ्रू हमारे बाहर आ जाता है। तो, तो सिंपल से आप इतना तो दिमाग लगा सकते हैं। अब हमारा अगला क्वेश्चन है कि maximum number of nominated member जो है पार्लियामेंट में कितने होते हैं? ध्यान रखिएगा, word point to be noted, parliament पूछा गया है। तो पार्लियामेंट में राज्यसभा और लोकसभा दोनों आता है, तो उन दोनों को आपको मेंबर बताने कितने जो है नॉमिनेटेड होते हैं। इसका सिंपल आंसर आपका फोर्टीन मेंबर जो है नॉमिनेटेड होते हैं पार्लियामेंट में। लोकसभा और राज्यसभा दोनों को मिलाकर जो है चौदह मेंबर नॉमिनेटेड होते हैं। याद रखिएगा, ये बात ध्यान रखिएगा। अगर कोई स्पेसिफिकली राज्यसभा दे दे या लोकसभा दे दे तब इसके लिए ये ये चीज़ ध्यान रखिए। दो मेंबर जो है नॉमिनेटेड होते हैं लोकसभा से और बाकी बारह मेंबर जो है नॉमिनेटेड होते हैं कहाँ से, तो वो होते हैं राज्यसभा से। ये सिंपल था और ये पॉइंट भी आप ध्यान रखिएगा और पार्लियामेंट वाला भी। सो होप सो आपको वीडियो अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो तो लाइक से सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलिए। जल्दी से नोटिफिकेशन बेल जो है ऑन कर लीजिए ताकि जब भी मैं आपको वीडियो अपलोड करूँ तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए और आप देख सकें। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye, see you and take care.